राजिस्थान बिधानसवा चुनाग को लेकर कॉंग्रिस ने प्रमुख कमेटियों का एलान कर दिया है गोविंद राम मेगवाल को कैम्पेन कमेटी का प्रमुख बनाया गया है वही सीपी जोशी को घोशना पत्र कमेटी के जिम्मेदारी दी गई है कोर कमेटी में आशोक गहलोत और सचिन पाइलिट दोनों को शामिल किया गया है कोर कमेटी की अगर बात करें तो इसमें सुखविंदर सिंग रंधावा इसकी सायोजक है अशोक गहलोत इस टीम के सदस्य है उनके अलावा गोविंद सिंग डोटा सरा, जीतेंज सिंग, सचिन पाइलिट, हरीश चौधरी, महंदर जीत मालविय, मोहन प्रकास, सीपी जोशी, गोविंद राम, मेगवाल ये सबी इस कमेटी के सदस्य है इसके अलावा एक समनवे समिती का भी ऐलान किया गया है इसके अलावा एक केमपेन कमेटी बनाई गई है और उसके साथ ये एक मैनिफेस्टो कमेटी भी बनाई गई है साथ में स्ट्रटिजिक कमेटी और मीडिया और संचार समिती का भी ऐलान कॉंग्रिस ने कर दिया है जानकारी के लिए बता दे के मंगलवार यानि साथ सितंबर को और इंडिया कॉंग्रेस कमेटी के अधिक्ष मल्लिका और जिन खड़के ने केंद्री चुनाव समिती का गठन किया था 16 सथस्यों के इस समिती में राजिस्थान का एक भी नेता शामिल नहीं है बागी चुनावी राजिया मैसे 36 के टिपटी स्की एम टियस दीर सिंग को ही शामिल किया गया है वही सौनिया गांधी, राहुल गांधी, अंबिका सौनी, अधिरंगिन चौधरी, सल्मान खुरसीद, मदुशूदन मिस्थरी जैसे तमाम बड़े नेता इस लिष्ट में शामिल किये गए है वेलर रेपोर्ट, इंडिया पोस्ट नियूस